नमस्कार, मैं हूं संदीप चौधरी। आप सभी को होली की बहुत बहुत बधाई। हैप्पी होली। बुराई पर अच्छाई की जीत का ये प्रतीक है। हमने कल होली का दहन भी किया था, लेकिन आज हम बात करेंगे राजनीति की, और राजनीति में भी दो अहम राज्यों पर आज हम निगाह टेकने वाले हैं, बिहार और उत्तर प्रदेश। बिहार 40 सीटें हैं, उत्तर प्रदेश देश में सबसे ज्यादा लोकसभा सीटों वाला प्रदेश, 80 सीट यहां से आती हैं, कुल मिलाकर 120 सीटें। और 2019 के चुनाव में एनडीए ने यहां पर 103 सीटें जीती थी, लगभग 85% का स्ट्राइक रेट। बासठ सीटें बीजेपी जीती उत्तर प्रदेश में, 80 में से दो घटकों ने जीती, कुल संख्या चौसठ हो गई। और एनडीए ने उनतालीस सीटें जीती थी बिहार में, तो कुल बन जाता है 103। तो इन दोनों राज्यों की बात क्यों आज? क्योंकि कल बीजेपी ने अपनी पांचवी सूची, उम्मीदवारों की पांचवी लिस्ट जारी की। 111 उम्मीदवार नामों की घोषणा की गई, लेकिन इसमें सबसे ज्यादा दिलचस्पी जो दिखी और कुछ बातें जिन्हें कुरेदने की जरूरत है, वो दिखी बिहार और उत्तर प्रदेश की लिस्ट में। उत्तर प्रदेश में मेरठ से अरुण गोविल, जो दशकों पहले रामायण जो सीरियल आता था उसमें भगवान राम, मर्यादा पुरुषोत्तम भगवान राम का किरदार निभा रहे थे, उन्हें उतार दिया है बीजेपी ने। अब भगवान राम की याद दिलाने की क्यों जरूरत पड़ गई? अभी 22 जनवरी को ही तो प्राण प्रतिष्ठा हुई, रामलला विराजमान हुए बाकायदा, तो क्या अभी राम कार्ड पूरे तरीके से नहीं चल पा रहा है? और उसको दोबारा से चस्पा करने के लिए, उसे रेखांकित करने के लिए क्या अरुण गोविल को मैदान में उतारना पड़ा? यहां हमें यह नहीं भूलना चाहिए कि मथुरा से हेमा मालिनी, और वहां पर जमीन पर जाकर पूछो तो लोगों में थोड़ी नाराजगी है, एक एंटी इनकम्बेंसी है, लेकिन हेमा मालिनी को भी फिर से रिपीट करती दिखाई दे रही है बीजेपी। दो दिन पहले ABP news ने एक कॉन्क्लेव किया था, लखनऊ में थे हम, मुस्कुरा रहे थे, मुस्कुराइए आप लखनऊ में हैं। और योगी आदित्यनाथ ने, जो उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री हैं, ये ताल ठोकी कि वो होली मनाने मथुरा जा रहे हैं, वहीं से अपने चुनावी प्रचार का शुभारंभ भी करने वाले हैं। तो वो जो एक नारा था, पुराना नारा, अयोध्या तो बस झांकी है, काशी मथुरा बाकी है, तो उस कार्ड को क्या खेलती दिखेगी बीजेपी? फिर गाजियाबाद की बात करें तो जनरल वी के सिंह, अब बहत्तर साल की उम्र है, उन्नीस सौ इक्यावन में उनका जन्म हुआ था, उसी साल प्रधानमंत्री मोदी का भी जन्म हुआ था। अब उनका पत्ता काट दिया गया है। और बिहार में इस नाम की तुलना करें तो बिहार में सिवाय अश्वनी चौबे के बाकी तमाम मंत्री, मौजूदा भी और पूर्व मंत्री भी, जिनका दिल धक धक कर रहा था कि भाई इस बार नंबर ना कट जाए, पत्ता ना कट जाए, टिकट ना मिले, उन सबको रिपीट किया जा रहा है। और इसमें आर के सिंह भी हैं, गिरिराज सिंह भी हैं, रविशंकर प्रसाद भी हैं, राजीव प्रताप रूडी भी हैं। तो वहां पर एक कंटिन्यूटी दिखी है, एक निरंतरता दिखी है। तीन सांसदों के टिकट तो बदल दिए, बाकी दो सीटें बदली हैं, बाकी सब वैसा का वैसा। और 16 सांसद जो चुने गए थे जेडीयू के टिकट पर 2019 में 17 सीटों में से 16 जीती थी जेडीयू ने। एक सीट जो एनडीए हारा था वो जेडीयू का उम्मीदवार। 16 में से बस दो सांसदों के टिकट कटे हैं। तो यह गठबंधन की मजबूती दर्शाता है कि कोई एंटी इनकम्बेंसी नहीं, सांसद से कोई नाराजगी नहीं, इनको दोबारा टिकट देने में किसी तरह का जोखिम नहीं है। क्या यह सोच है, ये मजबूती है, या दरअसल एक मजबूरी भी कि आखिरी मोमेंट पर इंडिया के रचयिता, एनडीए के कर्णधार जो बन गए नीतीश कुमार, उसके चलते अब don't upset the apple cart, so as to say, अंग्रेजी में कहते हैं ना कि जो ये गाड़ी चल रही है इसे डीरेल करने की जरूरत नहीं है, तो कोई रिस्क मत लो। तो उत्तर प्रदेश जहां पर योगी आदित्यनाथ ने हमारे कार्यक्रम में ही ताल ठोकी कि 80 की 80 जीतेंगे, तो वीके सिंह को क्यों हटाया जा रहा है या संतोष गंगवार का पत्ता क्यों काट दिया गया? सत्यदेव पचौरी, संघमित्रा मौर्य, ये बड़े नामों की बात कर रहा हूं मैं। और इसमें एक और दिलचस्प बात हुई है, मेनका गांधी इस वक्त सत्रहवीं लोकसभा तक, अठारहवीं के चुनाव होने वाले, वो वरिष्ठतम सांसद हैं लोकसभा की, नौ बार सांसद रह चुकी हैं, उनको रिपीट किया जा रहा है, टिकट दे दिया गया है सुल्तानपुर से, लेकिन पीलीभीत से टिकट काट दिया गया है उनके बेटे वरुण गांधी का। और पीलीभीत से अब उत्तर प्रदेश सरकार में मंत्री जितिन प्रसाद वो चुनाव लड़ने वाले हैं।
तो इसमें कहानी क्या है? और मैंने अखिलेश यादव से पूछा था कॉन्क्लेव में कि क्या वरुण गांधी के लिए आपके दरवाजे खुले हैं? उन्होंने कहा कोई मजबूत अगर उम्मीदवार आता है, बीजेपी से आता है, तो हम मना करने वाले कौन हैं? क्या बीजेपी का ही अख्तियार है कि हमारे नेताओं को अपने पाले में कर ले, उनका कोई आए हम क्यों मना करेंगे? तो वो तस्वीर जो वो खाका खिंच रहा है ना, वो आ रहा है आपके समझ में। और इसमें हालांकि आज हम हरियाणा की बात नहीं कर रहे हैं, लेकिन एक घंटा पहले बीजेपी ज्वाइन की नवीन जिंदल ने, और कोलगेट में कोयला घोटाले में वो आरोपी थे, भ्रष्टाचार की बड़ी बातें हो रही हैं। एक घंटा पहले बीजेपी ज्वाइन की और उसके फौरन बाद कुरुक्षेत्र से, हरियाणा से उन्हें बीजेपी ने अपना उम्मीदवार बना दिया। क्या वॉशिंग मशीन में वो भी धुल गए हैं? वो कोयला घोटाला कुछ नहीं, जैसे अशोक चौहान के मामले में आदर्श घोटाला कोई घोटाला नहीं था, आदर्श हाउसिंग स्कैम, उस पर फिल्म भी बनी थी। पर वापस उत्तर प्रदेश और बिहार पर आते हैं तो उत्तर प्रदेश में ये टिकट जो सिलेक्टिव कट रहे हैं, ये कुछ कहानी बयां कर रहे हैं क्या? अजय मिश्रा टेनी, उनका टिकट रिपीट कर दिया गया है, गृह राज्य मंत्री हैं, उनके बेटे ने कुचल कर रौंद दिया था, मार दिया था चार किसानों को, उनको टिकट दे दिया गया। लेकिन ब्रजभूषण शरण सिंह भारतीय कुश्ती संघ के अध्यक्ष भी रहे, अभी उनकी टिकट पर फैसला नहीं हुआ है। चौसठ उम्मीदवार घोषणा कर दी है बीजेपी ने, उत्तर प्रदेश में बारह और करनी है, लेकिन ब्रजभूषण शरण सिंह पर अभी संशय बना हुआ है। तो आज इसी पर हम चर्चा करने वाले हैं। ऐसे में आज का सीधा सवाल अब आपके स्क्रीन पर आ रहा है। यूपी बिहार की 120, 2024 की सबसे बड़ी टीस, कहानी यहीं अटकी हुई है क्या? इसलिए पूरा जोर लग रहा है, फूंक फूंक कर संभल संभल कर कदम उठाए जा रहे हैं। और बीजेपी की लिस्ट 24 में कितना ट्विस्ट।
जैसे ही घड़ी का कांटा दोपहर ढाई पे आए, बबीता जी का दिल सास बहू साजिश के लिए मचल जाए। और ये है इनकी बहू। पूरे दिन ऑफिस की टेंशन हो जाए गॉन जब ये करें अपना फेवरेट शो फ्री टाइम पे ऑन। <laughs> इनकी तरह आप भी देखें अपना फेवरेट शो अपने टाइम पर और डाउनलोड कीजिए एबीपी लाइव ऐप अपने स्मार्ट टीवी पर।
ABP NEWS आपको रखे आगे।